नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ayurveda for you में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे garbhavastha के 32वें सप्ताह के बारे में। आपकी प्रेगनेंसी का 32वां सप्ताह मतलब आप अपनी garbhavastha के आठवें महीने में चल रही हैं। अब बच्चे के जन्म में केवल एक महीना बचा है। ऐसे में आपके पहले के लक्षण तो बने ही रहेंगे, लेकिन अब डिलीवरी के संकेतों पर आपको ध्यान देना होगा। इस समय होने वाले लक्षणों और संकेतों को नज़रअंदाज ना करें। इस समय pregnant महिला के शरीर में काफ़ी बदलाव आते हैं। इस समय मसूड़े कमज़ोर हो सकते हैं या उनमें से ब्रश करते समय खून भी आ सकता है। इस तरह के कुछ बदलाव आपको इस सप्ताह देखने को मिलेंगे। मसूड़ों को मजबूत करने के लिए नमक के पानी से कुल्ला करें। हार्मोनल बदलाव के कारण लिगामेंट्स रिलैक्स हो सकते हैं और इन्हीं हार्मोन्स का असर दांतों को पकड़ कर रखने वाले छोटे लिगामेंट्स पर भी पड़ सकता है। इसकी वजह से दांतों में ढीलापन हो सकता है। इम्यून सिस्टम के कमज़ोर होने के कारण मुंह में छाले हो सकते हैं। इस समय आपके बच्चे का विकास भी हो रहा होता है। आपके बच्चे का आकार अब 15 से 17 इंच के आसपास होगा। उसका वजन भी लगभग 1.6 से 1.8 किलो के बीच होगा। देखने में वह अब नवजात शिशु जैसा ही लगेगा। उसके सभी प्रमुख अंगों का विकास हो चुका है, फेफड़ों को छोड़कर। वह आपके गर्भाशय में हाथ पैरों को सिकोड़े हुए नीचे की ओर सिर वाली पोजीशन में आ गया होगा। अगर वह इस स्थिति में नहीं है तो आने वाले कुछ समय में ऐसी स्थिति में आ जाएगा। आप अपनी garbhavastha के अंतिम चरण में हैं। इस समय बच्चे का आकार ऐसा है कि उसने आपके गर्भाशय को घेर रखा है, इसलिए वह अब पहले की तरह आपके पेट में उछल कूद नहीं कर सकता। अब उसके करवट लेने या हाथ पैरों को हिलाने डुलने की गतिविधि होती रहेगी। अब आपको उसके मूवमेंट पर ध्यान रखना होगा। इनमें कमी या तेजी होते ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इसके अलावा कब्ज, चक्कर आना, पैरों में ऐंठन, पेट की त्वचा में खुजली वगैरह होती रहेगी। इनके अलावा भी कुछ अन्य लक्षण होंगे, जैसे कि नकली लेबर पेन होना। इसे डॉक्टरी भाषा में ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन भी कहते हैं। इनके होने का मतलब है कि आपका शरीर डिलीवरी की रिहर्सल कर रहा है। इस दौरान आपके गर्भाशय के ऊपरी हिस्से से संकुचन शुरू होकर नीचे की ओर बढ़ता है। ये 15 से 30 सेकंड तक रहते हैं, कभी-कभी इससे ज़्यादा भी। ऐसी स्थिति में आपको अपनी पोजीशन बदल लेनी चाहिए। मतलब अगर बैठी हैं तो खड़े हो जाइए और कुछ कदम चलने लगिए, ये रुक जाएंगे। अगर ये ना रुके और समय के साथ बढ़ते जाएं तो समझ लीजिए आपके लेबर पेन की शुरुआत हो चुकी है। डॉक्टर से संपर्क करें। वजाइनल डिस्चार्ज, इस समय वजाइना से गाढ़ा पदार्थ निकलता है। यह आपको इन्फेक्शन से बचाने के लिए होता है। लेकिन अगर इसकी जगह पानी जैसा तरल पदार्थ निकलने लगे तो समझ जाइए कि डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऐसी स्थिति में बिना घबराए डॉक्टर से संपर्क करें। इस समय pregnant महिला का अचानक से वजन बढ़ना, लगातार सिर दर्द रहना, आंखों से धुंधला दिखाई देना, पेट के ऊपरी हिस्से या कंधे में दर्द और सूजन महसूस हो रही है तो यह प्री एक्लेम्पसिया के लक्षण हो सकते हैं। इस सप्ताह pregnant महिला में यह परेशानी उभर सकती है। इन लक्षणों के दिखते ही तुरंत डॉक्टर से बात करें। बेबी की मूवमेंट पर नज़र रखें और डाइट में पौष्टिक चीज़ों को शामिल करना ना भूलें। डॉक्टर की सलाह पर योग और एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी garbhavastha के 32वें सप्ताह के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। इसके अलावा अगर आपका कोई इससे संबंधित सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thanks for watching.